हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं आपकी shweta ma'am. और बच्चों, ये हमारा morning oral का टर्न है। morning oral में बच्चों पिछले वीडियो में हमने चैप्टर 22 तक स्टडी कर लिया था। आज स्टडी हम करेंगे चैप्टर 23। चैप्टर 23 में आपका फर्स्ट टॉपिक है माय introduction, यानी कि मेरा परिचय। ओके, मेरा परिचय ज़्यादा ये बड़ा नहीं है, शॉर्ट में ही है, इतने पॉइंट्स। यदि कोई आपको बोलता है कि अपना परिचय दो या अपना introduction दो, तो हमको इतने पॉइंट्स बोलने हैं। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट हमारा है इट्स मी। इट्स मी के बाद आपका जो भी नाम है वो नाम यहाँ पर रखना है। ओके, जैसे मान लीजिए कि आपका नाम है राजू, तो हम क्या बोलेंगे, it's me Raju. Okay, second है हमारा माय फादर्स नेम इज, मेरे पापा का नाम है मिस्टर, मिस्टर के बाद अपने पापा का नाम बताना है। My mother's name is Mrs, मेरी मम्मी का नाम है, और मम्मी के नाम के पहले एम आर एस डॉट यानी कि मिसेज, मिसेज लगा करके मम्मी का नाम बताना है। आई बिलोंग टू राजस्थान, मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ, ठीक है, या करती हूँ, तो हम बोलेंगे आई बिलोंग टू राजस्थान, मैं राजस्थान से बिलोंग करती हूँ। ओके, और जहाँ के हैं, आप कहीं और से बिलोंग करते हैं तो आप राजस्थान को चेंज करके वहाँ पर दूसरा लिख सकते हैं। नेक्स्ट है आई स्टडी इन क्लास, है ना, मैं इस क्लास में स्टडी करता हूँ। किस क्लास में, वो आपको यहाँ पर अपना क्लास यहाँ पर फिल करना है कि आई स्टडी इन क्लास। मान लीजिए आप फोर्थ में स्टडी करते हैं तो बोलेंगे I study in class fourth. I want to be an ideal person, मैं एक आइडियल पर्सन बनना चाहता हूँ। बड़े होकर के मुझे बहुत ज़्यादा सफल, सक्सेसफुल सब कुछ तो मिलेगा ही, लेकिन एक आइडियल पर्सन होना ज़रूरी है। तो I want to be an ideal person. My strength is, मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी ताकत ये है कि आई एम laborious, मैं बहुत मेहनती हूँ, और आई कीप स्माइल, और मैं हमेशा मुस्कुराता रहता हूँ। यानी कि मैं बहुत ज़्यादा, अ, टेंशन नहीं लेता और मुस्कुराते हुए मेहनत के साथ अपना काम करता हूँ। ठीक है, तो बच्चों ये हो गया हमारा introduction. नेक्स्ट हम पढ़ेंगे प्लैनेट, प्लैनेट के बारे में। देखिए प्लैनेट में पहला, हमारे कुल कितने प्लैनेट होते हैं, 8 प्लैनेट। तो उसमें हमारा फर्स्ट है सबसे बड़ा येलो कलर प्लैनेट। आपसे कोई पूछे कि हमारे सबसे बड़ा येलो कलर का प्लैनेट कौन सा होता है, तो हम नाम बताएंगे जुपिटर। और सेकेंड लार्ज प्लैनेट, अब पहले फर्स्ट सबसे बड़े प्लैनेट के बाद सेकेंड नंबर पे सबसे बड़ा प्लैनेट कौन सा होता है, तो हम आंसर क्या बोलेंगे, सैटर्न। तीसरे नंबर पे सबसे बड़ा प्लैनेट कौन सा है, यूरेनस। तो सबसे बड़ा yellow colour planet Jupiter, second large planet Saturn, third large planet Uranus. Green colour का और सन से सबसे दूर प्लैनेट, ऐसा प्लैनेट जो बहुत दूर हो सन से, सबसे दूर हो और कलर क्या हो, ग्रीन हो, वो कौन सा है, नेपच्यून। ब्लू कलर का प्लैनेट कौन सा है, हमारा अर्थ।
सबसे गर्म और चमकीला प्लेनेट, ठीक है, गर्म है, बहुत ज़्यादा हॉट है और चमकीला है, तो वो कौन सा है? वीनस। रेड कलर का प्लेनेट मार्स, ठीक है, यानी कि मंगल ग्रह। और सन के सबसे नियरेस्ट प्लेनेट, सबसे नज़दीक कौन सा है? मरकरी। तो बच्चों ये हो गया हमारा प्लेनेट के बारे में। ओके, अब हम देखेंगे कुछ, कुछ ये हमारे वर्ड्स हैं जो कि खाने से रिलेटेड हैं। यदि खाना बहुत टेस्टी हो तो हम उसको क्या बोलेंगे? डेलिशस। हम कहते हैं बहुत अच्छा है, है ना, आप खा रहे हैं, बच्चे खाते हैं, कहते हैं वाह डेलिशस फूड, है ना, खाना बहुत टेस्टी है। और यदि आप खाते हैं खाना, आपको खाने में कोई टेस्ट नहीं लगता है ना, एकदम बेकार लगता है खाना, तो हम क्या बोलेंगे? ब्लैंड फूड। यदि खाने में बहुत ज़्यादा ऑयल हो तो हम उसको क्या बोलेंगे? ऑयली फूड। और यदि खाने में बहुत ज़्यादा मसाला हो तो हम उसको क्या बोलेंगे? स्पाइसी फूड। जो कम खाते हैं, है ना, कम खाने वाले जो इंसान होते हैं उनको बोला जाता है पुअर ईटर, कि अरे ये तो पुअर ईटर है, मतलब बहुत कम खाता है। और जो खाने में बहुत ज़्यादा नखरे दिखाते हैं, है ना, कि ओहो मैं तो ये नहीं खाता, मैं ये नहीं खाता, ये सब्जी नहीं खाता, है ना, जो बहुत नखरे दिखाते हैं उनको बोला जाता है फसी ईटर। ओके, जो शाकाहारी होते हैं, यानी कि शाक सब्जी ये सब चीज़ें प्लांट्स वाले प्रोडक्ट खाते हैं, उनको हम बोलते हैं वेजिटेरियन। और जो मांसाहारी होते हैं उनको हम बोलते हैं नॉन वेजिटेरियन। मांसाहारी का मतलब क्या होता है कि वो दोनों ही खाते हैं, प्लांट्स प्रोडक्ट भी और एनिमल्स प्रोडक्ट भी, उनको नॉन वेजिटेरियन। ओके बच्चों, तो आज हम केवल ये पढ़ेंगे चैप्टर 23। आप लोग बच्चों सबसे पहले अब लिख लीजिए, यहाँ पर वीडियो को पॉज करिए और सबसे पहले आप लोग ऊपर वाला ये पोर्शन लिख लीजिए। पहले लिखिए माय introduction. ओके बच्चों, आप यहाँ पर आप वीडियो रोकें प्लैनेट के पास, ठीक है, यहाँ पर वीडियो को रोक लीजिए, वीडियो पॉज करिए और इसको राइट डाउन करिए। ओके बच्चों, अब ये नीचे फूड से रिलेटेड टर्म्स। ओके बच्चों, इस बार सैटरडे को आपका टेस्ट होगा चैप्टर 20 का, चैप्टर 21 और चैप्टर 22। ओके, तो अभी के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए। ओके बच्चों, have nice day.